पंजाब बे तरंतारन के दलित सेख लकवीर सिंग की संयोक्त किसान मुर्चा के धना इस्थाल कुंटरी बॉर्डर पर निर्शन्स हत्या की गई जिसको लेकर पूर्व केंद्री राज्यमंत्री और अमबाला लोकसभा सांसद रतनलाल कठारिया ने इस घटना की तुलना तालिवानी कुरूरता से की है और इस घटना को भारती समाज और लोकतंत्र के माथे पर कलंक करार दिया है पत्रकारों से बास्चित करते हुए कटारिया ने कहा कि भले ही किसी व्यक्ति ने कितनी बड़ी गलती की हो तो भी देश का कानून किसी व्यक्ति को उसकी हत्या करने का अधिकार नहीं देता लेकिन कुछ निहंगों ने कानून को अपने हाथ में लेते हुए जस तरह से उसकी बरबरता पूर्वा खत्या की है उसकी जितनी निंदा की जाए वो कम है पुलिस ने लख़वीर के सारे रिकॉर्ड को खंगाला है कहीं पर भी इस प्रकार का कोई अपरादिक मामला या उसके सरारत पूर्ण जीवन के बारे में कहीं पर भी तरन तरन पुलिस ने टिम्पनी नहीं की और इसकी अतिरिक्त उनकी पत्मी ने ये कहा है कि मेरे पती एक धार्मिक व्यक्ति थे वो गुरु ग्रण साहब में गहरी आस्ता रखते थे वो किसी भी किमत पर गुरु ग्रण साहब की बे अग्वी नहीं कर सकते मेरे पती को एक सोची समझे क्षणियंतर के तैट मात के घाट उतारा गया है खबरों के निश्पक्ष विसलेशन के लिए सब्सक्राइब करें जनतंत्र टीवी एड़ प्रेस दा बेल आइकन नेवर मिस एनी अपडेट अधिक जनकारी के लिए अभी डाउनलोड करें